जैसे जैसे उपचुनाव नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे भाजपा नेताओं और आदिवासियों और bap नेताओं के बीच नए नए फसाद जन्म ले रहे हैं। पहले आदिवासी हिंदू है या नहीं, फिर गोटिया आंबा धाम पर पूजा और शुद्धिकरण, फिर भील प्रदेश का मुद्दा, अब नया फसाद है राणा पूंजा को लेकर कि वो भील है या राजपूत। आदिवासी नेता होकर इस तरह का बयान देना bap नेताओं और समर्थकों को नागवार गुजर रहा है। इसको लेकर जनजाति मंत्री बाबूलाल खराड़ी और उदयपुर bjp सांसद के बयानों के विरोध में आदिवासी समाज व उनसे जुड़े संगठनों की ओर से गुरुवार को कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन किया गया। मंत्री और सांसद का पुतला जलाया गया। उनके खिलाफ नारेबाजी करते हुए आदिवासियों के इतिहास से छेड़छाड़ नहीं करने की चेतावनी दी गई। समाज के लोगों का कहना था कि मंत्री खराड़ी द्वारा राणा पूंजा को सोलंकी राजपूत बताए जाने वाले बयान के पीछे मुख्य उद्देश्य भीलों को राजपूतों से लड़ाने की साजिश है। भील हमेशा महाराणा प्रताप के साथ थे और साथ खड़े थे, तब जाकर महाराणा प्रताप Mewar में वीर शिरोमणि बन पाए। लेकिन आज इतिहास को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। आदिवासी नेता अमित खराड़ी ने उदयपुर bjp सांसद मन्नालाल रावत पर निशाना साधते हुए कहा कि सांसद रावत मानगढ़ धाम के इतिहास को गलत तरीके से पेश कर रहे हैं। वे इतिहास में दर्ज भील प्रदेश के शब्द को गलत बता रहे हैं और इसे पुस्तकों से हटवाने का प्रयास भी कर रहे हैं। अमित खराड़ी ने कहा कि bjp सांसद आए दिन आदिवासियों के खिलाफ बयान देते हैं, जिससे समाज के लोगों में भारी रोष है। लेकिन एक बात तय है कि इन चुनावों में लगता है इस बार इसी तरह की बातें हावी रहने वाली है, मुद्दे गौण ही रहेंगे, क्योंकि अब तक आदिवासियों की वास्तविक समस्याएं क्या है उस पर कोई बात नहीं कर रहा। कैसे उनका जीवन स्तर ऊपर उठाना है या मूलभूत आवश्यकताएं उनकी पूरी की जाए, उनकी शिक्षा, चिकित्सा, रोजगार या उन्हें मुख्य धारा से कैसे जोड़ा जाए, इस पर कोई बात नहीं होती। धर्म या मान्यताओं को लेकर लगातार प्रहार होते हैं, उसका पलटवार होता है और फिर एक नया फसाद, बस यही देखने को मिल रहा है। पूरे चुनाव को ही किसी और दिशा में मोड़ा जा रहा है, मुख्य मुद्दों से ध्यान भटकाया जा रहा है और किसी को फर्क नहीं पड़ रहा, ना ही कोई समझ पा रहा है। जब आप कुछ मांग ही नहीं रहे हैं तो आपको मिलेगा क्या? सोचिए, मुद्दों पर टिके रहिए, धर्म के बहकावे में मत आइए, अपने हक और अधिकार के प्रति जागरूक रहिए।